नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल एजुकेशन में। आज हम लोग इस वीडियो में जो AGDO का एग्ज़ाम हुआ था data entry operator का 19/12/2021 को, उनके संपूर्ण प्रश्नों का मॉडल आंसर सहित हल देखेंगे। हाल ही में उनका इनका मॉडल आंसर जारी हुआ है व्यापम द्वारा, उससे ही संबंधित जो प्रश्न आए हैं उनके उत्तर को हम लोग यहाँ डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में हम लोग 100 प्रश्नों को डिस्कस करेंगे, उसके बाद इसका एक अगला पार्ट आएगा जिसमें बाकी के जो 100 प्रश्न हैं उसको डिस्कस करेंगे। तो चलिए देखते हैं पहला प्रश्न। पहला प्रश्न में पूछा गया है, वर्तमान में भारत में नीचे की ओर गिरती अर्थव्यवस्था स्लो डाउन इकोनॉमी से आप क्या अर्थ लगाते हैं? ऑप्शन नंबर ए है सुस्ती, ऑप्शन नंबर बी है मंदी, ऑप्शन नंबर सी है पुनरुत्थान और ऑप्शन नंबर डी है तेजी। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या आ जाएगा? व्यापम द्वारा जो मॉडल आंसर जारी हुआ है उसमें इसका सही आंसर लिया गया है ऑप्शन नंबर ए सुस्ती। अब चलिए देखते हैं हम लोग अगला प्रश्न। दोस्तों आप इंग्लिश का पार्ट भी यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। इंग्लिश का पार्ट मैं नहीं कवर कर रहा हूँ, आंसर तो सभी का सेम होगा, लेकिन मैं हिंदी का जो पार्ट है उसको कवर करते जा रहा हूँ। तो दूसरा प्रश्न पूछा गया है, प्रति व्यक्ति आय का सूत्र क्या है? ऑप्शन नंबर ए है सकल राष्ट्रीय आय बटे कुल जनसंख्या, ऑप्शन नंबर बी है विशुद्ध राष्ट्रीय आय बटे जन जनसंख्या, ऑप्शन नंबर सी है सकल घरेलू उत्पाद बटे जनसंख्या और ऑप्शन नंबर डी है विशुद्ध घरेलू उत्पाद बटे जनसंख्या। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या जाएगा? इसका सही आंसर आएगा ऑप्शन नंबर ए, प्रति व्यक्ति आय बराबर होता है सकल राष्ट्रीय आय बटे कुल जनसंख्या। तो चलिए तीसरा प्रश्न देखते हैं। तीसरा प्रश्न में पूछा गया है, वर्ष 2024-25 तक भारत में 5 ट्रिलियन डॉलर अर्थव्यवस्था के लिए औसत वार्षिक वृद्धि दर क्या प्राप्त करनी होगी? ऑप्शन नंबर ए है 7%, ऑप्शन नंबर बी है 8%, ऑप्शन नंबर सी है 9% और ऑप्शन नंबर डी है 10%। तो 2024-25 तक भारत में 5 ट्रिलियन डॉलर अर्थव्यवस्था के लिए औसत वार्षिक वृद्धि दर कितनी होनी चाहिए दोस्तों? इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी 9%। मतलब ये कि 24-25 तक अगर भारत को 5 ट्रिलियन डॉलर अर्थव्यवस्था बनना है तो प्रतिवर्ष औसत वार्षिक वृद्धि दर कितना होना चाहिए? 9%। ठीक है, तो चलिए हमारा अगला प्रश्न देखते हैं। चौथा प्रश्न पूछा गया था, माइक्रोवेव ओवन में शक्ति की कम खपत होती है क्योंकि ऑप्शन नंबर ए है विकिरण की आवृत्ति न्यूनतम होती है, ऑप्शन नंबर बी है विकिरण की तरंग दैर्ध्य न्यूनतर होती है, ऑप्शन नंबर सी है विकिरण की बहुत अधिक तरंग दैर्ध्य एवं बहुत अधिक आवृत्ति होती है और ऑप्शन नंबर डी है विकिरण की निम्न तरंग दैर्ध्य एवं निम्न आवृत्ति होती है। तो दोस्तों माइक्रोवेव ओवन में शक्ति की कम खपत क्यों होती है? इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी, विकिरण की तरंग दैर्ध्य न्यूनतर होती है। तो चलिए देखते हैं आज का हमारा अगला प्रश्न। पांचवा नंबर प्रश्न में पूछा गया है बीडीएम परीक्षण निम्न रोग के पता लगाने के लिए किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए है डेंगू, ऑप्शन नंबर बी है मलेरिया, ऑप्शन नंबर सी है ऑस्टियोपोरोसिस और ऑप्शन नंबर डी है एड्स। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या आ जाएगा? बीडीएम परीक्षण किस रोग के लिए किया जाता है? इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी ऑस्टियोपोरोसिस। तो चलिए छठवां प्रश्न देखते हैं। छठवां प्रश्न में क्या पूछा गया है? छत्तीसगढ़ में वर्षा संबंधी कौन सा तथ्य सही है? ऑप्शन नंबर ए है जशपुर सामरीपाट प्रदेश में मानसून की अरब सागर वाली शाखा से वर्षा होती है। ऑप्शन नंबर बी है मैका श्रेणी का पूर्वी भाग वृष्टि छाया वाला क्षेत्र है। ऑप्शन नंबर सी है वर्षा ऋतु मध्य जून से मध्य सितंबर तक रहती है। और ऑप्शन नंबर डी है उपर्युक्त सभी। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर आएगा ऑप्शन नंबर डी उपर्युक्त सभी। तो चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। सातवां नंबर प्रश्न में पूछा गया है ए ग्रामर ऑफ छत्तीसगढ़ी डायलेक्ट नामक पुस्तक के लेखक का नाम क्या है? ऑप्शन नंबर ए है ग्रिग्सन, ऑप्शन नंबर बी है Verrier Elwin, option number C है कुंज बिहारी चौबे और ऑप्शन नंबर डी है हीरालाल काव्योपाध्याय। तो सातवां नंबर प्रश्न का सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर आएगा ऑप्शन नंबर डी हीरालाल काव्योपाध्याय। किनके लेखक है? A grammar of Chhattisgarhi dialect. चलिए दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं। आठवां नंबर प्रश्न में पूछा गया था फूल फूले रिंगी चिंगी फर फरे लमडोरा, उपरोक्त पहेली का अर्थ बतलाइए। दोस्तों एक छत्तीसगढ़ी पहेली है जिसका अर्थ क्या होता है पूछा गया है। ऑप्शन नंबर ए है ककड़ी, ऑप्शन नंबर बी है मुनगा, ऑप्शन नंबर सी है केला और ऑप्शन नंबर डी है बरबट्टी। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी मुनगा। तो चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं।
नौवां प्रश्न पूछा गया है, निम्नलिखित मुहावरे का अर्थ बतलाइए। नाकलेसवाना, ऑप्शन नंबर ए है नाक छिदवाना, ऑप्शन नंबर बी है खराब गंध, ऑप्शन नंबर सी है अपमान होना और ऑप्शन नंबर डी है नथनी पहनना। तो दोस्तों छत्तीसगढ़ी में नाक लेसवाना का मतलब क्या होता है? ऑप्शन नंबर कौन सा आ जाएगा? इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अपमान होना। चलिए दोस्तों दसवां नंबर प्रश्न देखते हैं। दसवां नंबर प्रश्न में पूछा गया है, इस राज्य की निम्नलिखित जनजातियां विशेष पिछड़ी जनजाति श्रेणी में आते हैं। ए अबुज अबुझमाड़िया, पहला अबुज अबुझमाड़िया, दूसरा अगरिया, तीसरा बिरहोर और चौथा नागेशिया। ऑप्शन नंबर ए है एक दो तीन चार, ऑप्शन नंबर बी है एक दो तीन, ऑप्शन नंबर सी है एक और तीन और ऑप्शन नंबर डी है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो दसवां का सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जो अबुझमड़िया और बिरहोर है यह विशेष पिछड़ी जनजाति के श्रेणी में आता है। तो चलिए ग्यारहवां नंबर प्रश्न देखते हैं। ग्यारहवां नंबर प्रश्न में पूछा गया है, राज्य प्रशासन शासन के किस पद्धति में पाया जाता है? आई एकात्मक संघीय संसदीय पद्धति, दूसरा एकात्मक अध्या अध्यक्षात्मक पद्धति, तीसरा संघात्मक संसदीय पद्धति और चौथा संघात्मक अध्यक्षात्मक पद्धति। ऑप्शन नंबर ए है पहला और दूसरा, ऑप्शन नंबर बी है तीसरा और चौथा, ऑप्शन नंबर सी है पहला और तीसरा और ऑप्शन नंबर डी है दूसरा और चौथा। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी। राज्य प्रशासन शासन की किस पद्धति में पाया जाता है? तो संघात्मक संसदीय पद्धति और संघात्मक अध्यक्षात्मक पद्धति। तो चलिए दोस्तों हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं। बारहवां नंबर प्रश्न में पूछा गया है, यदि ग्राम पंचायत क्षेत्र की जनसंख्या एक हज़ार से अधिक हो तो उस ग्राम पंचायत में वार्डों की संख्या कितनी होगी? ऑप्शन नंबर ए है दस, ऑप्शन नंबर बी है बीस, ऑप्शन नंबर सी है तीस और ऑप्शन नंबर डी है चालीस। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी बीस। यदि ग्राम पंचायत क्षेत्र की जनसंख्या एक हज़ार से अधिक है तो उस ग्राम पंचायत में वार्डों की संख्या बीस होनी चाहिए।
तेरहवां नंबर प्रश्न में पूछा गया है, ग्राम पंचायत से किसे प्रत्यावर्ती प्रत्यावर्तित किया जा सकता है? ऑप्शन नंबर ए है सरपंच और उप सरपंच, ऑप्शन नंबर बी है सरपंच और पंच, ऑप्शन नंबर सी है उप सरपंच और पंच, और ऑप्शन नंबर डी है ग्राम पंचायत के समस्त पदाधिकारी। तो तेरहवां नंबर प्रश्न का सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी, सरपंच और पंच। ग्राम पंचायत से किसे प्रत्यावर्तित किया जा सकता है? सरपंच और पंच को। तो चलिए चौदह नंबर का प्रश्न देखते हैं। चौदह नंबर प्रश्न में पूछा गया है, छत्तीसगढ़ की नव, नवीनतम औद्योगिक नीति कौन सी है? ऑप्शन नंबर ए है वर्ष 2012 से 19, ऑप्शन नंबर बी है वर्ष 2014 से 19, ऑप्शन नंबर सी है वर्ष 2015 से 20 और ऑप्शन नंबर डी है वर्ष 2015 से 2022। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी, वर्ष 2014 से 2019। तो चलिए पंद्रह नंबर का प्रश्न देखते हैं। पंद्रहवां नंबर प्रश्न में पूछा गया है, छत्तीसगढ़ राज्य में कौन सा खनिज प्रमुख खनिज नहीं है? ऑप्शन नंबर ए है कोयला, ऑप्शन नंबर बी है लौह अयस्क, ऑप्शन नंबर सी है ग्रेनाइट और ऑप्शन नंबर डी है चूना पत्थर। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जो ग्रेनाइट है वह छत्तीसगढ़ का प्रमुख खनिज नहीं है। बाकी कोयला, लौह अयस्क, चूना पत्थर ये सभी छत्तीसगढ़ का प्रमुख खनिज है। सोलहवां नंबर प्रश्न देखते हैं, चंद्रयान दो में प्रज्ञान क्या है? ऑप्शन नंबर ए है लॉन्चर, ऑप्शन नंबर बी है आर्बिटर, ऑप्शन नंबर सी है लैंडर और ऑप्शन नंबर डी है रोवर। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर आ जाएगा option number D, rover. Chandrayaan दो में प्रज्ञान का क्या है? एक रोवर है। तो चलिए देखते हैं हम लोग अगला प्रश्न। सत्रहवां नंबर प्रश्न में पूछा गया है, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में फिरदौसी कादरी को रमन मैग्सेसे अवार्ड 2021 मिला? ऑप्शन नंबर ए है संस्थाओं का सूक्ष्म वित्तीयन, ऑप्शन नंबर बी है टीकों की खोज, ऑप्शन नंबर सी है दक्षिण पूर्व एशिया में विस्थापित शरणार्थियों की सहायता और ऑप्शन नंबर डी है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो सत्रह नंबर प्रश्न का सही उत्तर क्या आ जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी, टीकों की खोज। चलिए अठारहवां नंबर प्रश्न देखते हैं। देश का पहला इंटरैक्टिव बर्ड पार्क निम्न में से किस राज्य में स्थापित किया गया है? ऑप्शन नंबर ए है मध्य प्रदेश, ऑप्शन नंबर बी है राजस्थान, ऑप्शन नंबर सी है महाराष्ट्र और ऑप्शन नंबर डी है उड़ीसा। तो अठारहवां नंबर प्रश्न का सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर आएगा ऑप्शन नंबर सी, महाराष्ट्र। देश का पहला इंटरैक्टिव बर्ड पार्क महाराष्ट्र में स्थापित किया गया है।
तो चलिए उन्नीसवां नंबर प्रश्न देखते हैं। उन्नीसवां नंबर प्रश्न में पूछा गया है, 2019 में आए तूफान फानी से प्रभावित होने वाला राज्य निम्न में से कौन सा है? ऑप्शन नंबर ए है पश्चिम बंगाल और उड़ीसा, ऑप्शन नंबर बी है तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश, ऑप्शन नंबर सी है उड़ीसा और आंध्र प्रदेश और ऑप्शन नंबर डी है पश्चिम बंगाल और आंध्र प्रदेश। तो दोस्तों 2019 में फानी नामक एक जो तूफान आया था वह कौन कौन से राज्य को प्रभावित किया था? इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। तो चलिए बीसवां नंबर का प्रश्न देखते हैं। बीसवां नंबर प्रश्न में पूछा गया है, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सभा का चौथा सत्र कहाँ आयोजित हुआ? ऑप्शन नंबर ए है जर्मनी, ऑप्शन नंबर बी है ब्राजील, ऑप्शन नंबर सी है केन्या और ऑप्शन नंबर डी है डेनमार्क। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या क्या आ जाएगा? इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी, केन्या। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सभा का चौथा सत्र कहाँ आयोजित किया गया था? तो इसका सही आंसर है केन्या। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं। इक्कीसवां नंबर प्रश्न में पूछा गया है, मौर्य काल में निम्नलिखित में से किस स्थान में शिक्षा का प्रसिद्ध केंद्र विद्यमान था? ऑप्शन नंबर ए है तक्षशिला, ऑप्शन नंबर बी है नालंदा, ऑप्शन नंबर सी है वल्लभी और ऑप्शन नंबर डी है विक्रमशिला। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर आ जाएगा option number A, Takshashila. Maurya काल में तक्षशिला में शिक्षा का प्रसिद्ध केंद्र विद्यमान था। चलिए दोस्तों बाईसवां नंबर प्रश्न देखते हैं। बाईसवां नंबर प्रश्न में पूछा गया है, निम्नलिखित में से किस वर्ष में पानीपत का द्वितीय युद्ध लड़ा गया? इसका सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में। चलिए तेईसवां नंबर का प्रश्न देखते हैं दोस्तों। तेईसवां नंबर प्रश्न में पूछा गया है, निम्नलिखित में से किसकी असफलता के पश्चात महात्मा गांधी ने भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ किया? ऑप्शन नंबर ए है शिमला सम्मेलन, ऑप्शन नंबर बी है cabinet mission, option number C है गोलमेज सम्मेलन और ऑप्शन नंबर डी है क्रिप्स मिशन। तेईसवें नंबर प्रश्न का सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर आ जाएगा option number D, Cripps mission. Mahatma Gandhi ji ने भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ कब किया? क्रिप्स मिशन के असफलता के बाद। तो चलिए चौबीसवां नंबर का प्रश्न देखते हैं। चौबीसवां नंबर प्रश्न में पूछा गया है, भाबर प्रदेश है। ऑप्शन नंबर ए है नवीन जलोढ़ से बना, ऑप्शन नंबर बी है पुरानी जलोढ़ से बना, ऑप्शन नंबर सी है भारी कंकड़ पत्थर बजरी का जमाव और ऑप्शन नंबर डी है बारीक कणों वाले जलोढ़ से बना। तो चौबीसवां नंबर प्रश्न का सही उत्तर क्या आ जाएगा दोस्तों? इसका सही उत्तर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भारी कंकड़ पत्थर बजरी का जमाव होता है उसे ही क्या बोलते हैं? भाबर प्रदेश। तो चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं।
दोस्तों पच्चीसवां नंबर प्रश्न में पूछा गया है, लक्षद्वीप है। ऑप्शन नंबर ए है मालदीव समूह का हिस्सा, ऑप्शन नंबर बी है प्रवाल द्वीप, ऑप्शन नंबर सी है ज्वालामुखी द्वीप और ऑप्शन नंबर डी है मिनिकॉय द्वीप का हिस्सा। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी प्रवाल द्वीप। लक्षद्वीप क्या है? एक प्रवाल द्वीप है। छब्बीसवां नंबर प्रश्न में पूछा गया है, बस्तर बस्तर जनजातियों में गाए जाने वाला वीर गीत का नाम है। ऑप्शन नंबर ए है डंडार पाटा, ऑप्शन नंबर बी है हुलकी पाटा, ऑप्शन नंबर सी है राजा रानी पाटा और ऑप्शन नंबर डी है घोटुल पाटा। तो छब्बीसवें नंबर प्रश्न का सही उत्तर क्या आ जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी घोटुल पाटा। बस्तर जनजातियों में गाए जाने वाला वीर गीत क्या है? घोटुल पाटा। सत्ताईसवां नंबर प्रश्न में पूछा गया है, बस्तर में दंतेश्वरी फागुन मड़ई उत्सव कितने दिनों तक चलता है? ऑप्शन नंबर ए है नौ, ऑप्शन नंबर बी है चार, ऑप्शन नंबर सी है पाँच और ऑप्शन नंबर डी है दस। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए नौ। बस्तर में दंतेश्वरी फागुन मड़ई उत्सव नौ दिन तक चलता है। अट्ठाईसवां नंबर का प्रश्न पूछा गया था, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार छत्तीसगढ़ राज्य का जनसंख्या दृष्टि से देश में क्या क्रम है? ऑप्शन नंबर ए है इक्कीसवां, ऑप्शन नंबर बी है अट्ठारहवां, ऑप्शन नंबर सी है सत्रहवां और ऑप्शन नंबर डी है सोलहवां। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी सोलहवां। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार छत्तीसगढ़ राज्य का जनसंख्या दृष्टि से देश में सोलहवें क्रम पर है। तो चलिए देखते हैं हम लोग अगला प्रश्न। उनतीसवां नंबर प्रश्न पूछा गया है, वर्ष 2011-12 के स्थिर कीमतों पर वर्ष 2018-19 में छत्तीसगढ़ राज्य के सकल घरेलू उत्पाद में किस क्षेत्र का सबसे अधिक योगदान है? ऑप्शन नंबर ए है कृषि एवं संबद्ध क्षेत्र, ऑप्शन नंबर बी है उद्योग क्षेत्र, ऑप्शन नंबर सी है सेवा क्षेत्र और ऑप्शन नंबर डी है विनिर्माण क्षेत्र। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर आ गया ऑप्शन नंबर डी विनिर्माण क्षेत्र। तीसवा नंबर प्रश्न देखते हैं, दिनांक आठ चार दो हज़ार सत्रह से छत्तीसगढ़ के किस कृषि उपज मंडी को राष्ट्रीय कृषि बाजार से जोड़ा गया है? ऑप्शन नंबर ए है राजनांदगांव, ऑप्शन नंबर बी है मुंगेली, ऑप्शन नंबर सी है धमतरी और ऑप्शन नंबर डी है रायपुर। तो आठ चार दो हज़ार सत्रह से छत्तीसगढ़ की किस कृषि उपज मंडी को राष्ट्रीय कृषि बाजार से जोड़ा गया है? इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी रायपुर कृषि मंडी।
इकतीसवां नंबर प्रश्न में पूछा गया है, विटामिन जो रक्त के स्कंदन के लिए उत्तरदायी है। ऑप्शन नंबर ए है विटामिन ए एवं डी, ऑप्शन नंबर बी है विटामिन के एवं सी, ऑप्शन नंबर सी है केवल विटामिन के और ऑप्शन नंबर डी है केवल विटामिन सी। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी, केवल विटामिन के। जो विटामिन के है वह रस रक्त के स्कंदन के लिए उत्तरदायी होता है। बत्तीसवां नंबर प्रश्न में पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत अशोक के धम्म दर्शन में मौजूद नहीं था? ऑप्शन नंबर ए है अहिंसा, ऑप्शन नंबर बी है धार्मिक सहिष्णुता, ऑप्शन नंबर सी है पाप का भय और ऑप्शन नंबर डी है सभी को सम्मान समान व्यवहार। तो बत्तीसवां नंबर प्रश्न का सही उत्तर क्या आ जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पाप का भय। तो चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। तैंतीसवां नंबर प्रश्न में पूछा गया था, मुगल काल के निम्नलिखित में से किस विद्वान ने रामायण का फारसी भाषा में अनुवाद किया था? ऑप्शन नंबर ए है Abul Fazal, option number B है बदायूनी, ऑप्शन नंबर सी है अब्दुल रहीम, ऑप्शन नंबर डी है फैजी। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी बदायूनी, जिन्होंने रामायण का फारसी भाषा में अनुवाद किया था। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, आर्य समाज के संस्थापक निम्नलिखित में से कौन थे? ऑप्शन नंबर ए है Raja Ram Mohan Roy, option number B है Swami Vivekananda, option number C है दयानंद सरस्वती और ऑप्शन नंबर डी है स्वामी श्रद्धानंद। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर आएगा ऑप्शन नंबर सी दयानंद सरस्वती, जिन्होंने आर्य समाज की स्थापना की थी। पैंतीसवां नंबर प्रश्न में पूछा गया है, टोक्यो ओलंपिक 2021 के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है? ऑप्शन नंबर ए है भारत ने एक स्वर्ण, दो रजत और तीन कांस्य पदक जीते। ऑप्शन नंबर बी है भारत ने एक स्वर्ण, दो रजत और चार कांस्य पदक जीते। ऑप्शन नंबर सी है भारत ने एक स्वर्ण, तीन रजत और तीन कांस्य पदक जीते। और ऑप्शन नंबर डी है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी, भारत ने एक स्वर्ण, दो रजत और चार कांस्य पदक जीते। छत्तीसवां नंबर प्रश्न में पूछा गया है, छत्तीसगढ़ में किसकी विद्युत उत्पादन करने की क्षमता अधिक है? ऑप्शन नंबर ए है जल विद्युत, ऑप्शन नंबर बी है ताप विद्युत, ऑप्शन नंबर सी है सौर ऊर्जा और ऑप्शन नंबर डी है पवन ऊर्जा। तो छत्तीसगढ़ में किसकी विद्युत उत्पादन करने की क्षमता अधिक है? इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ताप विद्युत। अब चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
सैंतीसवां नंबर प्रश्न में पूछा गया है, राधेश्याम बारले निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से जुड़े हैं? ऑप्शन नंबर ए है साहित्य और शिक्षा, ऑप्शन नंबर बी है सामाजिक कार्य, ऑप्शन नंबर सी है कला संस्कृति और नृत्य और ऑप्शन नंबर डी है खेल। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कला संस्कृति एवं नृत्य। जो राधेश्याम बारले जी है उनको हाल ही में पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया है। तो चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अड़तीसवां नंबर प्रश्न में पूछा गया है, इस राज्य से राज्यसभा में कितने सदस्य हैं? ऑप्शन नंबर ए है ग्यारह, ऑप्शन नंबर बी है पाँच, ऑप्शन नंबर सी है छः और ऑप्शन नंबर डी है सात। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी पाँच। इस राज्य से राज्यसभा में पाँच सदस्य है। उनचालीसवां नंबर प्रश्न में पूछा गया है, इस राज्य से निम्नलिखित में से कौन मुख्य रूप से फिल्म से नहीं जुड़ा है? ऑप्शन नंबर ए है Anuj Sharma, option number B है किशोर साहू, ऑप्शन नंबर सी है हबीब तनवीर और ऑप्शन नंबर डी है अनुराग बासु। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी, हबीब तनवीर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। चालीसवां नंबर प्रश्न में पूछा गया है, स्वच्छ सर्वेक्षण अवार्ड 2021 का स्वच्छतम राज्य निम्नलिखित में से किस राज्य को घोषित किया गया है? ऑप्शन नंबर ए है मध्य प्रदेश, ऑप्शन नंबर बी है छत्तीसगढ़, ऑप्शन नंबर सी है महाराष्ट्र और ऑप्शन नंबर डी है कर्नाटक। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी छत्तीसगढ़, जिनको सड़सठ पुरस्कार मिला गया है स्वच्छ सर्वेक्षण अवार्ड में। तो चलिए इकचालीसवां नंबर प्रश्न देखते हैं। इकचालीसवां नंबर प्रश्न में सूची एक से सूची एक में नगर और सूची दो में नदी है, जिसका सही मिलान हमें करना है। ए में दिया है बरेली, बी में दिया है जौनपुर, सी में दिया है श्रीरंगपट्टनम और डी में दिया है डिब्रूगढ़। और इधर नदी का नाम दिया गया है गोमती, कावेरी, ब्रह्मपुत्र, रामगंगा। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? इकचालीसवां का सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी। जो बरेली है वह कौन से नदी के किनारे स्थित है? रामगंगा। जौनपुर कौन से नदी के किनारे स्थित है? गोमती। श्रीरंगपट्टनम कौन से नदी के किनारे स्थित है? कावेरी। और डिब्रूगढ़ कौन से नदी के किनारे स्थित है? ब्रह्मपुत्र। तो इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
बयालीसवां नंबर प्रश्न में पूछा गया है, सही क्या है? यदि एक विधेयक राज्य विधानमंडल द्वारा पारित होकर राज्यपाल के पास अनुमति के लिए भेजा जाता है तो राज्यपाल क्या करेगा? आई दिया है, वह विधेयक पर हस्ताक्षर कर सकता है। और दूसरा दिया है, यदि वह विधेयक पर हस्ताक्षर नहीं करता तो वह कुछ सुझावों सहित विधेयक को राज्य विधानमंडल के पास वापस भेज सकता है। तीसरा दिया है, यदि राज्य विधानमंडल विधेयक को पुनः पारित कर देता है तो राज्यपाल को विधेयक पर हस्ताक्षर करना पड़ेगा। और चौथा दिया है, यदि राज्यपाल विधेयक के प्रावधानों से सहमत नहीं है तो वह विधेयक को राष्ट्रपति के पास संदर्भित कर सकता है। ए ऑप्शन में दिया है कि पहला बस सही है, बी ऑप्शन में दिया है पहला और दूसरा सही है, सी ऑप्शन में दिया है पहला दूसरा और तीसरा सही है, और डी ऑप्शन में दिया है चारों सही है। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ये चारों सही हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। तिरालीसवां नंबर प्रश्न में पूछा गया है, इनमें से राष्ट्रपति की शक्ति कौन सी है? पहला, संसद का सत्र आहूत करना, दूसरा, संसद का सत्रावसान करना, तीसरा, लोकसभा का विघटन करना और चौथा, लोकसभा का सत्रावसान करना। ऑप्शन नंबर ए में दिया है पहला बस सही है, ऑप्शन नंबर बी है पहला और दूसरा, ऑप्शन नंबर सी है पहला दूसरा तीसरा, और ऑप्शन नंबर डी है पहला दूसरा और तीसरा और चौथा। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा? इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जो लोकसभा का सत्रावसान करना यह राष्ट्रपति की शक्ति नहीं है, बाकी जो तीन दिया है वह राष्ट्रपति की शक्ति है। चवालीस नंबर प्रश्न में पूछा गया है, राष्ट्रपति के पद की शर्तें क्या है? पहला, उसे भारत का नागरिक होना चाहिए। दूसरा, उसे पैंतीस वर्ष की आयु पूरी कर लेनी चाहिए। तीसरा, वह विधानमंडल का सदस्य नहीं होगा। चौथा, वह किसी अन्य लाभ के पद पर नहीं रहेगा। और पांचवा, उसमें लोकसभा लोकसभा की सदस्यता की योग्यता होनी चाहिए। और छठवां, वह विशेषाधिकारों का हकदार होगा। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा? इसका सही आंसर आ जाएगा option number D. Option number D मतलब जो तीसरा, चौथा और छठवां है वह राष्ट्रपति के पद का शर्त है। पैंतालीसवां नंबर प्रश्न में पूछा गया है, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के अंतर्गत किसको सहायता दी जाएगी? ए लघु कृषक, बी सीमांत कृषक, सी बड़े कृषक और डी सभी कृषक। ये चार ऑप्शन दिया है, उसके बाद ये चार शर्तें दिया है और उसके बाद ये चार ऑप्शन दिया है। ऑप्शन ए में दिया है कि ए और बी सही है, ऑप्शन नंबर बी में दिया है केवल बी सही है, ऑप्शन नंबर सी में दिया है ए, बी और सी सही है और ऑप्शन नंबर डी में दिया है कि डी सही है। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर आएगा ऑप्शन नंबर ए। जो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि है वह लघु कृषक और सीमांत कृषक के लिए है। छियालीसवां नंबर प्रश्न में पूछा गया है, निम्नलिखित में से किस शासक का शिलालेख शिवरीनारायण में प्राप्त हुआ है? ऑप्शन नंबर ए है प्रतापमल्ल, ऑप्शन नंबर बी है रतनदेव, ऑप्शन नंबर सी है कल्याण साय और ऑप्शन नंबर डी है पृथ्वीदेव प्रथम। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी रतनदेव। तो शिवरीनारायण में के शिलालेख में कौन से शासक का जिक्र हुआ है? रतनदेव। ठीक है, सैंतालीसवां नंबर प्रश्न देखते हैं, इस राज्य में सूबा शासन काल में निम्नलिखित बात असत्य है। पहला, इस काल में राजधानी रतनपुर थी। दूसरा, इस काल में कमाविसदार पद था। तीसरा, इस काल में ब्रिटिश यात्री कनिंघम इस राज्य में आया था। चौथा, इस काल में छत्तीसगढ़ पर नागपुर का राज्य था। सही विकल्प चुनने के लिए बोला गया है। ए में दिया है कि पहला और तीसरा सही है, बी में बोला गया है दूसरा और तीसरा सही है, सी में बोला गया है केवल तीसरा सही है और डी में बोला गया है कि तीसरा और चौथा सही है। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा? इसका सही आंसर आएगा ऑप्शन नंबर सी, केवल तीसरा सही है। इस काल में ब्रिटिश यात्री कनिंघम इस राज्य में आया था। असत्य बात चुनने के लिए बोला गया है, अतः इसका सही आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, केवल तीन। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अड़तालीसवां नंबर प्रश्न में पूछा गया है, इस राज्य में उन्नीस सौ तेईस में झंडा सत्याग्रह कहाँ से प्रारंभ हुआ था? ऑप्शन नंबर ए है बिलासपुर, ऑप्शन नंबर बी है रायपुर, ऑप्शन नंबर सी है धमतरी और ऑप्शन नंबर डी है दुर्ग। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए बिलासपुर। उनचासवां नंबर प्रश्न में पूछा गया है, मल्हार के लिए निम्नलिखित तथ्यों पर विचार कीजिए। पहला, यहाँ पुरातात्विक सामग्रियों का विशाल भंडार है। दूसरा, यह स्थान अरपा, लीलागर एवं शिवनाथ नदियों द्वारा घिरा है। दिए गए तथ्यों में से कौन से तथ्य सही हैं? ऑप्शन नंबर ए है केवल एक, ऑप्शन नंबर बी है केवल दो, ऑप्शन नंबर सी है एक और दो दोनों सही हैं और ऑप्शन नंबर डी है एक एवं दो दोनों गलत है। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक और दो दोनों सही हैं। दोस्तों सभी जो उत्तर है यह व्यापम द्वारा जारी मॉडल आंसर के अनुसार है। अगर कोई भी आंसर आपको गलत लगता है तो अभी भी समय है, आप दावा आपत्ति कर सकते हैं। पचासवां नंबर प्रश्न में पूछा गया है, जनगणना वर्ष 2011 के अनुसार छत्तीसगढ़ राज्य की कुल जनसंख्या है। चार ऑप्शन दिया गया है, इसका सही आंसर क्या आ जाएगा? दोस्तों इसका सही आंसर नहीं दिया गया है, व्यापम द्वारा इस प्रश्न को विलोपित कर दिया गया है। तो चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।